डेंगू बुखार कैसे फैलता है, किसी व्यक्ति को डेंगू बुखार कब हो सकता है, इसमें देखेंगे। यूँ तो डेंगू बुखार एक मच्छर के काटने से होता है। आप यहाँ देख सकते हैं ये डेंगू बुखार कैसे फैलता है उसको बताया गया है। आप इसको स्क्रीन को रोक कर पढ़ सकते हैं। मैं एक इमेज के माध्यम से आपको पूरी जानकारी इसमें देता हूँ। देख सकते हैं मैंने यहाँ एक डेंगू रोग से पीड़ित व्यक्ति लिया है और यहाँ बहुत सारे मच्छर हैं। इनमें से कोई एक भी मच्छर मान लो इन डेंगू रोग से पीड़ित व्यक्ति को काटता है तो उसके रक्त को ये जो मादा एंडीज मच्छर रहते हैं वो इसके रक्त को ले लेता है और रक्त के साथ ही डेंगू के वायरस भी उसके शरीर में चले जाते हैं मच्छर के। और मान लो यहाँ मैंने दो स्वस्थ व्यक्ति बनाए, ये स्वस्थ है, ये डेंगू रोग से पीड़ित नहीं है। अब ये मादा एंडीज मच्छर इन दोनों व्यक्तियों को काटता है और इनके शरीर में डेंगू वायरस को इंजेक्ट कर देता है ब्लड के साथ, जिससे जो स्वस्थ व्यक्ति है उनके पूरे शरीर में डेंगू वायरस कुछ दिनों में फैल जाता है और ये फिर डेंगू रोग से ग्रसित हो जाते हैं। इसी तरह से मादा एडीज मच्छर 2 से 4 फिर 8 और अधिक लोगों को डेंगू रोग से ग्रसित कर देता है और इस तरह से यह डेंगू रोग एक से दूसरे व्यक्ति में फैलते जाता है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।